नमस्कार दोस्तों, JC Academy के यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं शुभम गुप्ता और आज हम लोग यहां पर डिस्कस करने वाले हैं SSC CGL Mains के लिए। जी हां दोस्तों, Top 200 क्वेश्चंस की हम लोग यहां पर शुरुआत कर रहे हैं, वो भी idioms and phrases के। हम सभी को मालूम है कि अगर idioms and phrases और फ्रेजल वर्ब्स की अगर मैं बात करूं तो दोस्तों 10 मार्क्स के ये हमारे पास पेपर में आते हैं, मतलब इसको हल्के में नहीं लेना है। पार्ट वन आज हमारा यहाँ पर रहेगा। दोस्तों देखना यहाँ पर यह होगा कि 200 क्वेश्चंस मैं यहाँ पर आपके साथ में डिस्कस करूंगा और ये मोस्ट प्रोबेबल क्वेश्चंस होंगे जो आपके पेपर में आएंगे, क्योंकि idioms and phrases के अच्छे क्वालिटी के, अच्छे लेवल के और हर पर्टिकुलर पैटर्न के क्वेश्चंस कहीं पर भी अवेलेबल नहीं है, लेकिन JC Academy लिए आपके लिए ये यहाँ पर लेकर के आया है। टेलीग्राम चैनल से अगर अभी तक आप मेरे नहीं जुड़े हैं तो T dot me slash English by Shubham sir, इससे फटाफट से आप यहाँ पर जुड़ जाइए। यहाँ पर मैं आपको प्रोवाइड करता हूँ रोज़ इंग्लिश की एक फ्री पीडीएफ, जहाँ पर वोकेबलरी में एंटोनिम सिनोनिम्स होते हैं, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशंस होते हैं, फ्रेजल वर्ब्स होते हैं, idioms and phrases होते हैं, मिस स्पेल्ड वर्ड्स भी वहाँ पर मैं आपको प्रोवाइड कराता हूँ। साथ ही साथ आप अपने डाउट्स भी मुझे वहां पर भेज सकते हैं। चलें दोस्तों, इस वीडियो सेशन को स्टार्ट करने से पहले एक इन्फॉर्मेशन यहाँ पर ये कि SSC CGL Mains की खासकर इंग्लिश की तैयारी के लिए मैं यहाँ पर लेकर के आया हूँ इंग्लिश एडवांटेज का एक वीडियो कोर्स, जिसकी प्राइस है वन ट्रिपल नाइन। लेकिन अगर आप तरु फिफ्टी यहाँ पर कूपन कोड लगाते हैं तो फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट में आपको मिल जाएगा। थर्टी प्लस आवर्स का इसमें कंटेंट है, असाइनमेंट के साथ लेक्चर पीडीएफ भी है, मीडियम इसका बायलिंगुअल है, एक हज़ार से ऊपर क्वेश्चन आपको यहाँ प्रोवाइड कराए जाएंगे। साथ ही साथ डाउट क्लासेज और फ्री Test series भी आपको यहाँ पर अवेलेबल कराई जाएगी। चलें वन बाय वन क्वेश्चन की तरफ हम लोग यहाँ पर मूव करते हैं। पहला क्वेश्चन है to let off steam Hrithik started murmuring. अब आपको यहाँ पर यह बताना है कि भाई जो इडियम यहाँ पे लिखा हुआ है ना लेट ऑफ स्टीम, इसका मतलब यहाँ पर क्या होता है। देखें दोस्तों, लेट ऑफ स्टीम का मतलब होता है अपना गुस्सा दिखाना, टू शो एंगर, ठीक है ना। अब यहाँ पर हमने his basically क्यों लिख दिया, क्योंकि यहाँ पर हम किसका इस्तेमाल कर रहे हैं, ऋतिक का हम लोग यहाँ पर इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है ना। तो एक जनरली यहाँ पर ऋतिक को मान करके कि भाई वो लड़का है, यहाँ पर आप देखो हर जगह हिज का इस्तेमाल किया गया है, क्योंकि जब कभी भी idioms and phrases सेंटेंस में इस्तेमाल होंगे ना, तब वो सेंटेंस में किसके लिए इस्तेमाल किए गए हैं या वो किसको रेफर यहाँ पर कर रहे हैं, उनका जो मतलब होगा ना वो इसके ही अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर बताना होगा। चलिए दूसरा यहाँ पर देखते हैं, the student of that group have assured their project guide that they will all work against the clock. भाई इसको समझने से पहले एक पिक्चर आप यहाँ पर देखना। अगेंस्ट द क्लॉक जैसे ही आपके दिमाग में आता है, आप सुनते हो ना, ये पिक्चर आपके दिमाग में आना चाहिए। अगेंस्ट द क्लॉक काम करने का मतलब क्या होता है? अगेंस्ट द क्लॉक काम करने का मतलब होता है work with vigour to finish in limited time, पूरी की पूरी ताकत के साथ में। देखो विगर का मतलब होता है स्ट्रेंथ, सबसे बेस्ट इसका सिनोनिम होता है स्ट्रेंथ, ठीक है ना।
उसने यहाँ पर ये बोला है कि work with vigour to finish in limited time. Better है मैं इसको यहाँ पर ऐसे लिख देता हूँ, फुल स्ट्रेंथ, पूरी की पूरी ताकत के साथ क्या करेंगे, यहाँ पर काम करेंगे। स्टूडेंट ने ये बोला प्रोजेक्ट के गाइड को कि मैं और मेरी जो टीम है, जो हम लोग हैं, हम सभी लोग जो है तो पूरी स्ट्रेंथ के साथ में काम करेंगे ताकि हम अपने काम को समय से पहले और समय रहते हुए ख़त्म कर पाएँ, ठीक है ना। नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं, Geetesh made away with ten thousand rupees in the course of three months. ये देखिए गीतेश यहाँ पर भाग रहा है। मेड अवे विथ का मतलब क्या होता है? मेड अवे विथ का यहाँ पर मतलब होता है दोस्तों भाग जाना, रैन अवे विथ, किसी चीज़ को लेकर के भाग जाना। तो गीतेश ने क्या किया कि भाई तीन महीनों के अंदर उसने दस हज़ार रुपये लिए और वो भाग गया, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखिए, देखो ये जो आ, आ, हमारे पास फोर्थ वाला क्वेश्चन है, इस पे हम लोग आ जाते हैं। He made my day by telling me how important I was to him, ठीक है ना। Made my day, made my day, made my day का यहाँ पर मतलब क्या होता है? मेड माय डे का यहाँ पर मतलब होगा gave me a great pleasure, ठीक है ना। मुझे क्या करा कि भाई आ, गीते उसने मुझे जैसे ही बताया कि मैं उसके लिए कितना खास हूँ, ठीक है ना, इस चीज़ ने मेरा दिन बना दिया, इस चीज़ ने मुझे बहुत ज़्यादा खुशी दी, ठीक है ना। और वैसे भी हमारे पास क्या जो प्लेजर है ना, ये एक पॉजिटिव वर्ड है। डिस्प्लीज यहाँ पे लिखा है, ये एक नेगेटिव वर्ड है। स्पॉइल्ड यहाँ पे लिखा है, ये भी एक नेगेटिव वर्ड है। और रिसेंटफुल ये भी हमारे पास क्या एक नेगेटिव वर्ड है। रिसेंटफुल का मतलब हमारे पास क्या होता है, ठीक है ना। मान के चलिए कि किसी इंसान ने आपसे कुछ कहा और कुछ यूँ कहा कि आप दोनों के बीच में मतभेद हो गए, ठीक है ना। मान के चलिए एक इंसान यहाँ पर है ए और एक इंसान है यहाँ पर बी। मैं यहाँ पर मार्क कर रहा हूँ बी और यहाँ पर मैं मार्क कर रहा हूँ ए, ठीक है ना। बी ने ए से कुछ बोला, बी ने ए से कुछ बोला और कुछ इस तरह से बोला कि भाई इन दोनों के बीच में आपस में क्या हुआ, इनके व्यूज़ मैच नहीं करने, इनके जो व्यूज़ हैं वो मैच नहीं करने लगे, उसके बाद में इन दोनों के बीच में मतभेद हो गए, ठीक है ना। तो रिसेंटफुल का मतलब क्या होता है, मेड मी रिसेंटफुल का मतलब क्या होता है कि भाई बी ने मुझसे ऐसा कुछ बोला कि हम दोनों के बीच में मतभेद पैदा हो गए। क्या हो गए, मतभेद पैदा हो गए, हम लोगों के व्यूज़ जो हैं वो पूरी तरह से अलग हो गए, ठीक है ना। हम एक दूसरे को फेवर करना हमने बंद कर दिया और मैं बेसिकली क्या हो गया, मैं रिसेंटफुल हो गया इस चीज़ की वजह से, मैं इस चीज़ की वजह से उदास हो गया। तो रिसेंटफुल का मतलब उदास होना तो होता है, बिल्कुल अच्छी बात है, लेकिन कब उदास हुए, जब भाई किसी ने हमसे कुछ कहा, जब किसी ने हमसे कुछ कहा, ठीक है ना, और हम क्या हो गए, उदास हो गए। तो रिसेंटफुल का मतलब उदास होना तो होता ही है, लेकिन वो तब होता है जब आपस में मतभेद पैदा हो जाए, वो भी कब, जब दूसरे किसी इंसान ने आपसे कुछ कहा हो, ठीक है ना। नेक्स्ट मूव करते हैं फिफ्थ वाले पे। For some people writing verse is as duck takes to water. उसने ये बोला कि भाई कुछ लोगों के लिए जो लिखने की कला होती है ना, मतलब कुछ लोग अच्छे लेखक होते हैं, ठीक है ना। तो ये जस्ट कैसी है, as duck takes to water. Duck takes to water का मतलब क्या होता है, बहुत ही आसान, आ, मतलब ये उतना आसान है जितना आ, आसान किसी एक बतख के लिए पानी में जाना है। तो इसका मतलब वो बेसिकली यहाँ पर ये होता है, as duck takes to water का मतलब क्या होता है, ये चीज़ बहुत ज़्यादा आसान है। तो यहाँ पर ये बताना चाह रहा है क्वेश्चन में कि कुछ लोगों के लिए जो लिखने की जो कला होती है ना, जो ये आर्ट होता है, ये बहुत ही ज़्यादा आसान एक चीज़ होती है। और कितनी आसान होती है, उतनी ही आसान होती है जितनी आसानी से एक बतख पानी में तैर पाती है, ठीक है ना। चलें हम लोग अब आते हैं सिक्स्थ वाले क्वेश्चन पे, on the spur of the moment. दोस्तों इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को यहाँ पर समझाने के लिए, इस इडियम को यहाँ पर समझाने के लिए on the spur of the moment मुझे ये पिक्चर आपको समझाना पड़ेगा, वरना इसमें बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन बच्चों को बेसिकली रहती है, ठीक है ना। देखो ये जो स्पर होता है, स्पर का मतलब बेसिकली एनकरेज करना होता है। इसका मतलब बेसिकली क्या होता है, एनकरेज करना होता है। बहुत ध्यान से मेरी बात समझना, ठीक है ना। अब आप यहाँ पर देखो, इस पर जो हमारे पास होता है इसका मतलब डायरेक्टली किससे लिंक होता है, एनकरेज से। ये एक वर्ब भी होता है, ये एक नाउन भी होता है, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखो द आर्टिकल लगा हुआ है, क्योंकि यहाँ पे द आर्टिकल लगा है, आर्टिकल किसके पहले लगाते हो, नाउन के पहले, तो यहाँ पर इस पर क्या है, यहाँ पर एक नाउन है। लेकिन इस इडियम का मतलब क्या है ये मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ। दोस्तों देखो ये पिक्चर मैंने यहाँ पर बनाया है ना, अब आप यहाँ पर देखें, on the spur of the moment का मतलब क्या होता है, टू एक्ट एट वंस। लेकिन ये चीज़ दिमाग में आएगी कैसे, इसे समझाऊंगा मैं कैसे। यहाँ पे देखो दोस्तों क्या होता है, ये जो घुड़सवार होते हैं, जो हॉर्स राइडर होते हैं ना, इनके जो जूते होते हैं, ठीक है ना, इनके जो, जो राइडिंग, ये जो उनके पास शूज होते हैं, यहाँ पर आप देखिए कुछ मेटल का कुछ यहाँ पर लगा हुआ है, ठीक है ना, यहाँ पर मेटल का कुछ लगा हुआ है, इसको यहाँ पर बोलते हैं स्पर। बहुत सारी जगह आपको चीज़ बेसिकली देखने को मिलेगी, जो ये घुड़सवार होते हैं ना, इनके जो शूज़ होते हैं, यहाँ पर उनके शूज़ में ना एक मेटल का एक छोटा सा एक टुकड़ा वहाँ पे लगा होता है, ठीक है ना, इसको बोलते हैं स्पर। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्पर बोलते हैं। अच्छा, अब इसको स्पर क्यों बोलते हैं? जब कभी भी ये जो घोड़ा होता है ना, जब ये स्लो हो जाता है, ये रेस वगैरह में जब ये स्लो यहाँ पर हो जाता है ना, तब इसको एनकरेज करने के लिए कि भाई अब तुम तेज भागने लगो, क्या करते हैं ये लोग, इस पर जो होता है ना, इनके पास ये जो इस पर इनके जूतों में लगा होता है, ये इसको क्या करते हैं, इसकी बॉडी पे यहाँ पे मारते हैं, इसकी बॉडी पे ये यहाँ पर मारते हैं। इसकी वजह से क्या होता है, जैसे ही इसकी बॉडी पर यहाँ पर मारते हैं अपने जूते को, और वो वाला हिस्सा जहाँ पर इस पर लगा हुआ है, तब वहाँ पर बेसिकली क्या होता है, वो घोड़ा जो है तो वो दोबारा से एनकरेज हो जाता है तुरंत, और फिर वो फास्ट फास्ट यहाँ पर भागने लग जाता है, ठीक है ना। तो क्या होता है कि भाई on the spur of the moment का मतलब क्या होगा, टू एक्ट एट वंस। जैसे ही इस घोड़े को जूता इसने मारा, वो वाला पोर्शन मारा भाई जहाँ पे इस पर लगा हुआ है, तुरंत घोड़ा क्या हुआ, तुरंत उसने वो अपने एक्शन में आया, ठीक है ना, और उसने तेज भागना यहाँ पर चालू कर दिया, ठीक है ना। इस तरह से आप इसको समझें, on the spur of the moment. चलें फिर हम लोग आते हैं सेवेंथ वाले प्रॉब्लम पे, to have something up one's sleeve.
ठीक है ना। अब भाई इसका मतलब क्या होता है, to have something up one's sleeves, ठीक है ना दोस्तों। इसका मतलब यहाँ पर होता है to have a secret plan, to have something up one's sleeves. भाई ये जो स्लीव्स है ना उसके अंदर कुछ है, इसका मतलब क्या होता है, कोई चीज़ आप छुपा रहे हो, ठीक है ना। भाई जो आपकी स्लीव है वो यहाँ पर ये बोल रहा है कि भाई आप उसके अंदर कुछ है, मतलब आप क्या कर रहे हो, आप कुछ ना कुछ छुपा रहे हो। तो इसका यहाँ पर मतलब क्या होता है, to have a secret plan. Eighth वाले में आ जाते हैं, a red letter day. A red letter day, देखिए इसको यहाँ पर किस तरह से समझेंगे। रेड लेटर डे का मतलब बेसिकली क्या होता है, आप यहाँ पर देखें ये जो है तो बहन जी हैं और इन्होंने ये एक बहन जी हैं, ठीक है ना, और इन्होंने एक भाई साहब को यहाँ पर क्या किया है, एक रेड लेटर बेसिकली गिफ्ट किया है, ठीक है ना। और आप यहाँ पर देख रहे हैं कि भाई जो भाई साहब हैं कितने ज़्यादा खुश हो गए हैं। तो रेड लेटर डे का मतलब क्या होगा, रेड लेटर डे का मतलब क्या होगा, एन इंपॉर्टेंट और joyful occasion in one's life. ये तो समझाने की अब ज़रूरत ही नहीं पड़ी है। नाइन्थ वाले क्वेश्चन में यहाँ पर आ जाइए, टू एक्सप्लोर एवरी एवेन्यू। पहली बात तो समझो एवेन्यू का मतलब क्या होता है दोस्तों। एवेन्यू का मतलब होता है एक वाइड सड़क, एक चौड़ी सड़क जिसके आसपास क्या हो, खूब सारे पेड़ लगे हों, ठीक है ना। ये होता है एवेन्यू का मतलब, ठीक है ना। ये होता है एवेन्यू का मतलब एक वाइड जो है तो सड़क है, इसके आसपास इसके आसपास बेसिकली क्या लगे हैं, खूब सारे पेड़ पौधे लगे हुए हैं, इसको अपन एवेन्यू बोलते हैं। एवेन्यू यहाँ पर वो बेसिकली क्या बोला है, टू ट्राई एवरी एवेन्यू। ये तो मैंने आपको एवेन्यू का मतलब बताया, इसका यहाँ पर दोस्तों मतलब होता है टू ट्राई एवरी अपॉर्चुनिटी। जैसे मान के चलिए क्या होता है, कई बारी जो काफ़ी सारे स्टूडेंट होते हैं कि भाई मान के चलो किसी पर्टिकुलर गवर्नमेंट एग्जाम की जो डेट है, ठीक है ना, वो थर्टी इयर्स है, ठीक है ना। अब मान के चलिए कोई बच्चा है वो ट्वेंटी नाइन ईयर्स का यहाँ पर हो चुका है। अब उससे घर वाले बेसिकली बेसिकली वो यहाँ पर क्या बोलेंगे कि भाई तुम सिर्फ एक एग्ज़ाम की तैयारी नहीं करो, मान के चलो ये एग्ज़ाम एक्स को ही टारगेट करता है, उससे ये बोलेंगे कि भाई सिर्फ एक साल बचा हुआ है, आप क्या करिए जितने भी एग्ज़ाम हैं, ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया, एक्स हो गया, वाई हो गया, जेड हो गया, आप सारे के सारे एग्ज़ाम को यहाँ पर क्या करो, दो। जितने भी अपॉर्चुनिटीज़ है ना, आप किसी को भी गवाओ मत, जितने भी एग्ज़ाम आ रहे हैं सबको आप दे दीजिए। सभी चीज़ों को आप यहाँ पर क्या करिए, एक्सप्लोर करिए। यहाँ पर एवेन्यू लिखने से मालूम मतलब क्या है, एवेन्यू जो शब्द होता है ना, इसका डायरेक्ट जो लिंक होता है ना वो होता है वाइड शब्द से, और जहाँ पर चीज़ें वाइड होती हैं ना वहाँ पर बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं। जब चीज़ें वाइड हो जाएंगी तब क्या होगा भाई, उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें आ जाएंगी। वही चीज़ वो बेसिकली यहाँ पर बोलना चाह रहे हैं, जब चीज़ें वाइड हो गई, चीज़ें बड़ी हो गई, तो उसके अंदर क्या होगा, बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं। तो पहले वो एग्ज़ाम एक्स देता था, अब वो एग्ज़ाम ए भी दे सकता है, बी भी दे सकता है, सी भी दे सकता है, एक्स भी, वाई भी और जेड भी, क्योंकि अब क्या हुआ, चीज़ें यहाँ पर एवेन्यू बन चुका है। अब यहाँ पर क्या बन चुका है, एवेन्यू बन चुका है। अब यहाँ पर जो चीज़ें हैं ना वो काफ़ी ज़्यादा वाइड हो चुकी हैं। चलिए टेंथ वाले पे यहाँ पर आते हैं। टेंथ वाले का यहाँ पर मतलब क्या है, at one's beck and call. इसका मतलब होता है to be useful to someone, मतलब किसी ने आपको बुलाया और तुरंत आप उसकी मदद के लिए पहुंच गए, ठीक है ना। तो इसका मतलब क्या होता है, to be useful to someone.
ठीक है ना। चलें अब हम लोग यहाँ पर मूव करते हैं नेक्स्ट वाले पे, जो है हमारा 11th वाला। 11th में क्या लिखा, the stage has been set. Stage क्या है, सेट है। अब यहाँ पर देखो the stage has been set, दोस्तों इसका मतलब मालूम है क्या होता है, the stage has been set, जो स्टेज है वो पूरी तरह से तैयार है, इसका मतलब होता है द सिचुएशन इज कंड्यूसिव। अब ये कंड्यूसिव का मतलब क्या होता है, कंड्यूसिव का मतलब होता है गुड फॉर। इसका मतलब क्या होता है, गुड फॉर। अब यहाँ पर वो क्या बोल रहा है, the stage has been set मतलब the situation is conducive. Conducive का क्या मतलब होता है, गुड फॉर। तो यहाँ पर वो ये वाली बात करना चाह रहा है कि भाई ये जो परिस्थितियाँ हैं ना, ये अनुकूल हैं, ये क्या है, अच्छी हैं, ये अनुकूल हैं। तो कंड्यूसिव बेसिकली एक पॉजिटिव वर्ड होता है, इसका मतलब होता है गुड फॉर, ठीक है ना। और इसका दूसरे में भी कुछ आपको यहाँ पर मतलब लिख देता हूँ। दूसरा इसका यहाँ पर एक और मतलब होता है दैट इज प्रोडक्टिव फॉर, ठीक है ना। एक और इसका मतलब होता है जो आगे कहीं चल के अगर आपको यूज़ आएगा तो बिल्कुल आप मुझे याद करेंगे, हेल्पफुल टू भी इसका बेसिकली यहाँ पर आ, मतलब होता है, ठीक है ना। तो ये सारी की सारी चीज़ें यहाँ पर हैं। नेक्स्ट आते हैं ट्वेल्थ वाले पे, out of the question. Out of the question का मतलब होता है दोस्तों इम्पॉसिबल। इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है इम्पॉसिबल। ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। आउट ऑफ द क्वेश्चन का मतलब होता है इम्पॉसिबल, ऐसी चीज़ जो पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है ना। थर्टींथ वाले पे यहाँ पर मूव करते हैं। थर्टींथ वाला यहाँ पे क्या दिया, in the nick of time. In the in the nick of time, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको जो है तो वीआईपी क्वेश्चन मार्क कर लीजिएगा, ये मैक्सिमम को एग्जाम्स में आता है और इसको बेसिकली क्या होता है, ये रिपीट होता रहता है, ये इस टाइप का क्वेश्चन यहाँ पर है, ठीक है ना। In the nick of time का बेसिकली मतलब होता है precisely in the right time, मतलब एन वक्त पे, एन वक्त पे बिल्कुल, ठीक है ना। एन वक्त का मतलब यहाँ पर क्या हुआ, मान के चलिए आपको डेडलाइन दी गई है फोर पी एम की, आपने चीज़ को बेसिकली यहाँ पर ख़त्म किया थ्री फिफ्टी नाइन पी एम पे, ठीक है ना। तो हम यहाँ पर ये बोलेंगे कि भाई जो मेरा टास्क है ना, मुझे बोला गया था कि मुझे चार बजे ख़त्म करना है, मैंने उसे ख़त्म कब किया, थ्री फिफ्टी नाइन पे। तो मैं ये बोलूँगा मैंने टास्क को ख़त्म किया है in the nick of time. In the nick of time का मतलब क्या है, बिल्कुल एन वक्त पे मैंने इसको ख़त्म किया है। फोर्टीन्थ क्वेश्चन यहाँ पे देखें, फोर्टीन्थ क्वेश्चन वो यहाँ पर क्या बता रहा है, टू सी रेड, ये तो आप देख ही रहे होंगे, मुझे बताने की ज़रूरत ही नहीं है। इसका मतलब यहाँ पर क्या होता है, टू गेट एंग्री। फिफ्टींथ वाले पे यहाँ पर आ जाइए, on this side of the grave, ठीक है ना, on this side of the grave. दोस्तों ये कभी आपके पेपर में एक समय में आया, ये क्वेश्चन मैंने इसलिए यहाँ पर लिया हुआ है। On this side of the grave का मतलब होता है इन दिस वर्ल्ड, इस संसार में, ठीक है ना। सिक्सटीन्थ वाले पे यहाँ पर मूव करते हैं, do not lose your head in public, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Do not lose your head in public, lose your head, lose your head, lose your head, दोस्तों इसका मतलब हो जाता है गुस्सा होना, कि तुम पब्लिक में जो है ना तो तुम गुस्सा मत होना, तुम पब्लिक में क्या मत होना, तुम गुस्सा मत होना, ठीक है ना। ये यहाँ पर इसका मतलब होता है। ये वीडियो सेशन इसलिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि जितने इंपॉर्टेंट idioms and phrases के क्वेश्चंस बन सकते हैं, 200 क्वेश्चन बहुत होते हैं दोस्तों, कम समय में वो तो आपको कराए जा रहे हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी मैं यहाँ पर इंक्लूड कर रहा हूँ। सेवनटीन्थ वाले क्वेश्चन में आते हैं अ स्मॉल फ्राई। ये तो बहुत ही ज़्यादा आसान है, ये तो आपको यहाँ पर पता ही होगा दोस्तों। अ स्मॉल फ्राई का यहाँ पर मतलब होता है अनइम्पॉर्टेंट, ठीक है ना। चलें एटीन्थ वाले में यहाँ पर मूव करते हैं। He has the habit of getting into a row over trivial matters. पहली बात तो देखो भाई, यहाँ पे ट्रिवियल का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है मामूली, मतलब छोटी मोटी बात, ठीक है ना। इसका मतलब होता है छोटी मोटी बात, छोटी मोटी बात। तो वो यहाँ पर क्या बोल रहा है, वो यहाँ पर बोला he is a habit of getting into row, into row, into row, ठीक है ना। एक बात हमेशा ध्यान रखना, रो का एक मतलब लड़ाई भी होता है, रो का एक मतलब लड़ाई भी होता है। बात समझ में आ रही है? यहाँ पर आपको समझ में आ रहा होगा, वो यहाँ पर ये कहना चाह रहा है कि भाई उसकी आदत है कि वो जो है तो लड़ाई झगड़े में पड़ जाता है छोटी छोटी या मामूली बातों पर भी। तो यहाँ पर क्या होगा, पिकिंग अप अ फाइट। चले नाइनटीन क्वेश्चन पे यहाँ पे मूव करिए। His utopian his utopian idea was entertaining but not acceptable. अब यहाँ पर पहली बात तो ये देखो कि ये यूटोपियन का मतलब क्या होता है, मैं आपको इस चीज़ को समझाता हूँ दोस्तों। इसका मतलब होता है इम्प्रैक्टिकल। मतलब क्या होता है इसका, इम्प्रैक्टिकल। या मैं सबसे अच्छा इसको यहाँ पर बोलूँ ना तो इसको मैं यहाँ पर बोलता हूँ कोई चीज़ मतलब सिर्फ ऐसी चीज़ें जो सिर्फ ख्यालों ख्यालों में है। या और बेटर मैं इसको अगर यहाँ पर बोलूँ तो एक और इसका आप यहाँ पर इसका वो ले लीजिए, सिनोनिम यहाँ पर ले लीजिए, ये मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ इल्यूजनरी, ठीक है ना। और यहाँ पर आप इसका वो ले लीजिए, एक और सिनोनिम आप यहाँ पर इसका ले लीजिए, दैट विल बी फैंटेसी। एक और आप यहाँ पर इसका ले लीजिए, that will be C H I M E R I C A L, fine, this is chimerical. तो utopian idea was entertaining but not acceptable, क्योंकि वो आइडिया कैसा था, वो इम्प्रैक्टिकल था, वो सिर्फ ख्याली आइडिया था, ठीक है ना। वो एंटरटेनिंग तो था बट वो एक्सेप्टेबल नहीं था, ठीक है ना। तो भाई यूटोपियन का मतलब क्या होता है भाई, इसका मतलब होता है इम्प्रैक्टिकल या ऐसी कोई चीज़ जो कि ख्याली हो। ख्याली का मतलब क्या होता है, जो चीज़ें इमेजिनरी हो, ठीक है ना। तो कई बारी क्या होता है, जब आपकी वोकैब स्ट्रांग होती है ना तो भी आपके idioms and phrases के सवाल बनने बनने लग जाते हैं। ट्वेंटियथ पे आ जाइए, a good sportsman can not afford to have a fit of the blues before the game. दोस्तों फिट ऑफ द ब्लूज का मतलब क्या होता है, यहाँ पर इसका मतलब होता है a good sportsman, a good sportsman can not afford to have a fit of the blues before the game. Fit of the blues का यहाँ पर मतलब क्या होगा, इसका मतलब ये होगा कि भाई अगर एक कोई अच्छा स्पोर्ट्स मैन है ना तो उसके लिए ये चीज़ बिल्कुल भी यहाँ पर सही नहीं है कि भाई वो गेम के पहले डिप्रेस हो जाए। वो क्या हो जाए गेम के पहले, भाई वो गेम के पहले डिप्रेस हो जाए। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, डिप्रेशन। नेक्स्ट यहाँ पर मूव करिए, his investments help me Make a killing in the stock market, ठीक है ना भाई। देखो मेक अ किलिंग का मतलब क्या होता है, मेक अ किलिंग का मतलब होता है बहुत जल्दी जल्दी पैसे बनाना। ये रिसेंटली आपके पेपर में आया सर, ठीक है ना। चलें ट्वेंटी सेकेंड पर आते हैं। On the issue of marriage Sangeeta put her foot down, ठीक है ना, put her foot down, put her foot down, ये काफ़ी सारे idioms and phrases आपने इससे पढ़े होंगे जिससे मिलता जुलता है। अपना जो पैर है ना वो जमा लिया। अपना पैर जमाने का मतलब यहाँ पर क्या होता है कि आप अपने डिसीजन से बिल्कुल यहाँ वहाँ आप किसी की बात नहीं सुन रहे हैं और आपने डिसीजन पर आप अड़े हुए हो। यही बात तो यहाँ पर कर रहा है कि भाई जब शादी की बात यहाँ पर हुई तो संगीता क्या थी, उसने क्या करा, वो अपनी बात पर अड़ी रही, ठीक है ना, वो अपनी बात पर अड़ी रही, उसने किसी की भी बात फिर नहीं सुनी। जो उसका डिसीजन था उस डिसीजन पे बेसिकली क्या रही, फर्म रही। फर्म रहने का मतलब क्या होता है, अड़ा रहना, किसी चीज़ पर टिका रहना, ठीक है ना। ये वाली बात यहाँ पर आती है। वैसे भी जो डाउन हमारे पास शब्द है ना, ये बहुत सारे idioms and phrases में आएगा और इसका मतलब यहाँ पर यही होगा क्या, कि आप किसी चीज़ पे आप क्या हो, आपने अपने आइडिया को या खुद को यहाँ पर क्या कर लिया है, फिक्स कर लिया है। तो जब कभी भी डाउन आएगा इस शब्द को बिल्कुल आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। फिर जो भी हमारे पास डिफरेंसेस होंगे कि भाई कहाँ पर डाउन आता है तो मतलब बदल जाता है, वो भी मैं आपसे एक्सप्लेन करता चलूँगा। ट्वेंटी थर्ड वाले में आ जाइए। The police looked all over him for him but drew a blank, drew a blank. देखो ब्लैंक मतलब क्या होता है, ब्लैंक मतलब भाई ये खाली पेज, खाली पेज का मतलब क्या है, कुछ भी नहीं लिखा, कुछ भी नहीं लिखा मतलब क्या है, जीरो। मतलब पुलिस ने देखा तो हर जगह, बट रिजल्ट क्या आया, रिजल्ट क्या आया, रिजल्ट आया जीरो। इसका क्या आ जाएगा आंसर, सी आ जाएगा, भाई मिला ही नहीं। ट्वेंटी फोर देखें, Ram is very calculative and always has an axe to grind. ये तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो है ही है, साथ ही साथ कॉमन भी है, ठीक है ना। देखो एन एक्स टू ग्राइंड का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है कि भाई आपका कोई मकसद है, आपका खुद का कोई स्वार्थ है। मैं रिपीट कर रहा हूँ, एन एक्स टू ग्राइंड का मतलब होता है कि भाई आपका खुद का कोई स्वार्थ है, आपका खुद का कोई मतलब है, मतलब निकल रहा है, ठीक है ना। ये यहाँ पर इसका मतलब होता है। तो मालूम है यहाँ पर इसका मतलब क्या हो जाएगा, has a private agenda. Ram is very calculative and always has a private agenda. चलें यहाँ पर आगे आते हैं, क्योंकि दोस्तों बात यह है ना, एन एक्स टू ग्राइंड, आप कहीं से भी idioms and phrases उठा लीजिए, ठीक है ना, टॉप ट्वेंटी या top twenty five idioms and phrases में आपको ये मिल ही जाएगा, ये यहाँ पर इतना इंपॉर्टेंट है। ट्वेंटी फिफ्थ वाले क्वेश्चन पर आते हैं जो आज के सेशन का हमारा लास्ट क्वेश्चन होगा। There is no gainsaying the fact that the country is in difficulties in times of COVID nineteen. जी हाँ दोस्तों, और हम सब ये चाहते हैं कि ये बहुत ही जल्दी यहाँ से पूरी तरह से सिचुएशन नॉर्मल हो जाए, कोविड फटाफट से यहाँ से भाग जाए, ठीक है ना। There is no gainsaying the fact that the country is in difficulties in times of COVID nineteen. आप इस चीज़ को डिनाई नहीं कर सकते हो। नो गेन सेइंग का मतलब है कि भाई आप यहाँ पर क्या, यहाँ पर इसका मतलब क्या होता है कि भाई आप इस चीज़ से नहीं मुकर सकते हैं, आप इस चीज़ को मना नहीं कर सकते हो कि भाई जो कंट्री है, जो देश है, ये बहुत ही मुश्किल परिस्थितियों से गुजर रहा है, वो भी कब, कोविड नाइन्टीन के हमारे सिचुएशन में। इसका हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा, बी यहाँ पर आ जाएगा। दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट सी बातें जो मैं यहाँ पर आपको बताना चाहता हूँ। दोस्तों हमारे जितने भी एरर डिटेक्शन के यहाँ पर प्लेलिस्ट में वीडियोस डले हैं वो सारे के सारे वीडियोस आप देख लीजिएगा। मैं चैलेंज करता हूँ कि अगर अभी आपकी एफिशिएंसी 50% हुई है तो उसको 50 से 90% जाने में ना दोस्तों दो दिन का भी समय यहाँ पर नहीं लगेगा। साथ ही साथ पी क्यू आर एस की हर वैरायटी मैंने यहाँ पर डिस्कस करी है, ठीक है ना। एक्टिव पैसिव अगर मैं यहाँ पर लूँ और डायरेक्ट इनडायरेक्ट मैं यहाँ पर लूँ, ठीक है ना दोस्तों, तो इनसे भी आपको पता है कि कितने कितने क्वेश्चन आते हैं, बीस बीस क्वेश्चन हमारे पास आते हैं। तो इनके भी सारी जितनी भी वैरायटी के दोस्तों क्वेश्चन बन सकते हैं और जितने भी कॉन्सेप्ट्स यहाँ पर बन सकते हैं वो सभी मैंने डिस्कस हमारे वीडियो में किए हुए हैं, ठीक है ना। मिस स्पेल्ड वर्ड्स तक हमने दोस्तों यहाँ पर जितने भी प्रोबेबल हमारे पास क्वेश्चन बेसिकली हो सकते हैं वो भी हमने यहाँ पर क्या किए हैं, डिस्कस किए हैं। ओके, तो दोस्तों करना आपको यहाँ पर यह है कि एक भी वीडियो दोस्तों आपको यहाँ पर मिस नहीं करना है। मेरा चैलेंज है कि चार से पाँच दिन सारे के सारे वीडियोस देखने के बाद में आपकी प्रिपरेशन बूस्ट हो जाएगी। और हमारा वीडियो कोर्स इतना ज़्यादा इफेक्टिव है कि बट नेचुरली आपको लगेगा कि नहीं अब मैं पेपर को अच्छी रैंक के साथ में क्लियर कर सकता हूं या कर सकती हूं, ठीक है ना। और अभी तक अगर आपने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो फटाफट से आप मेरे टेलीग्राम चैनल को यहां पर ज्वाइन कर लीजिए। मिलेंगे हमारे नेक्स्ट सेशन में। Till then stay safe and take care और stay tune to JC Academy.